हालो एब्रीवन आप सबका स्वागत है आपके चैनल करेपड़ाई में आज हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक मैट्स करने वाले यह आपका फाउंडेशन है यह जैसे कोई अच्छा काम करने के पहले अगर आप मैट्स पढ़ना चाहते हो यह कोई अच्छा काम करन पर dependent है और कैसे आपको आगे बढ़ना है अगर किसी को यह सम साते तो क्विकली स्किप करके नेक्स सम पर जा सकते यह उसको ट्राइक कर सकते स्वाल करने का लेकिन आप हर सम को धिहान से देखिए कहीं न कहीं आपको अपना वाला मिस्टेक डेफिनिटी मिल जाएगा लेट कि ओर कि अपके से होता है कि अग internation कुछ लोग एहां पर क्रॉस मैं अपक्रोफ कर लेटे कुछ एसा होता है जो मैंने देखा Раз पहले पकठा देता हूं कुछ लोग सोचते यहां पर क्रॉस म म।रोब्लाक यह तो इस तरह से कुछ कर लेते हैं यहां पर कर लेंगे प्लस फीर 4 into 1 upon 4 into 6 इस तरह से कुछ करना चाहते है उनको लगते है कि cross multiply करना है तो denominator में भी कुछ आएगा तो ऐसा तो कुछ होगा नहीं ठीक है तो यहाँ पर क्या approach रहना चाहिए याँ आपके पास सब बराबर sign equal to sign मिल गया है यहाँ पर कुछ दो यह है क्या बोलते है उसको दो एक से एक number है और यह और यह भी cancel नहीं हो सकता कुछ बच्चे अगर समझो यहाँ पर x plus 3 ने लेके मैं x plus 4 ले लेता हूँ चलिए तो कुछ बच्चे 4 और 4 cancel कर देते हैं तो यह भी possible नहीं है ठीक है ना हम 4 और 4 cancel नहीं कर सकते हैं यानि इसको हम इस तरह से कुछ भी नहीं कर सकते हैं जैसे कुछ बच्चे बच्चे बोलेंगे इसको इस तरह कर लेते हैं तीक है और x बच्चे का 1 by 6 तो यह भी गलत है तो इस तरह यह approach भी हम लोग definitely नहीं कर सकते हैं तो one and only approach यह यहांपे जो भी उसको नहीं देखना है यह चार चीज़न आपको दिखाए दे रहे हैं एक यह एक यह तो आपको cross करना है X plus 4 के साथ में 6 को multiply करना है और when के साथ में 4 को multiply करना है यहाँपर ब्रैकेट सबै करना है brackets open करते समय important point है 6 को आपको यहाँ पे कुछ नहीं है तो multiplication है 6 को आपको x से multiply करना है जो 6x देगा और यहाँ पे आपको 24 देगा 6 4 24 यहाँ पे आजएगा आपका 4 इस तरह से आप कर सकते हो ठीक है उसके बाद आप क्या कर सकते हो देखिए यहाँ पे plus sign 24 के साथ जब आप equal to के उस तरफ ले लेते हो इसको तो यह आपका बन जाता है 4 minus 24 यानि 6x is equal to minus 20 ठीक है ना इस तरह से minus 20 बन जाता है ठीक है 4 minus 24 आपका हो जाता है minus 20 हमीशा बड़े नंबर का sign आपको लिखना है फिर देखिए अभी 6 और x के बीच में क्या है 6 और x के बीच में multiplication है तो जब भी हमको left hand side में multiplication है जो x तो वहीं रह जाएगा obviously लेकिन वो 6 के साथ क्या होगा यह 6 यहाँ पे subtraction होगा या exactly करना क्या है तो हमारा concept ही रहेगा कि 6 और x के बीच में क्या है multiplication जहाँ पर multiplication है वो तरफ जाते ही वो बन जाएगा division क्या हो जाएगा division तो इस तरह से हो जाएगा तो x is equal to minus 20 by 6 जो कि हो जाते है 210 23 यानि x equal to minus 10 by 3 इस तरह से आपको मिल जाएगा ठीक है तो यह final answer है आपका इस तरह से आपको यह concept building में बहुत काम आएगा अगले सम पर आ जाते हैं लोग यह सम तो चलिए समझ में आ गया होगा अगला सम बहुत इंट्रेस्टिंग समय ओके on the same lines समझ लिए आपके पास है 6 by 5 x equal to 2 और यहां पर कुछ नहीं दिया है similar type का सम है लेकिन आपको यहां पर दिख रहा है 6 by 5 कुछ अलग है और 2 कुछ अलग है यहनि करना क्या है तो हम क्या करेंगे 6 x को साथ में ले लेते 5 को ऐसी ले लेते और 2 upon 1 कर लेंगे क्या करेंगे अगर single single एक यह है तो उसको छोड़ना नहीं उसके denominator में आप 1 ले लो तो आपको आसानी से अभी concept समझ जाएगा कि यहां पर भी यही concept लगेगा जो आपने उपर यूज किया है तो 6 x into 1 हो जाएगा 2 into 5 हो जाएगा 6 x into 1 6 x 5 into 2 10 अभी दिखे 6 और x के बीच में multiplication है तो x इदर ही रहेगा 10 divided by 6 हो जाएगा 2 से reduce होगा दोनों 2 5 दा और 2 3 दा इस तरह से answer आपको मिल जाएगा similar type का sum था यह quickly let's move on to the next sum तो किये 3rd sum ठीक है यह concept भी हम लोग क्लियर कर लेते कैसे करेंगे अब समझे हमारे पासे x plus 6 upon 4 plus 1 by 2 equal to 3 कैसे अप्रोच करें इसको x plus 6 upon 4 plus half है अब यह x plus 6 upon 4 इसमें हमको कभी भी इसको और इसको divide नहीं करना है इसको ऐसे ही रखना है कभी भी एकसा expression x के साथ आता है तो उसको साथ में ही रहने दे अब देखी यहां पे plus half है यह वो तरफ जाके minus half हो जागा तो हम पहले numbers को ही deal कर लेते हैं यह जो alphabet के साथ म upon 4 और हम क्या करेंगे यहां पर हम लोग करेंगे कि है कि इसको रुका देंगे हाँ पर एकस प्लस 6 upon 4 और यहां पर हम लोग capture की 3 तो यह रहेगा हाफ ओ तरफ जाकर माईनस हो जाएँ कि यहां पर plus half था तो वो तरफ जाते ही वो minus half हो जाएगा तो फिर आगे कैसे हो सकता है देखे x plus 6 upon 4 को as it is रखा है अभी भी देखे यहाँ पर अकेला number है मैंने हमेशा बोला है अकेला number रहता है तो divide by 1 करके आप start करो ठीक है तो यहाँ पर आजाएगा x plus 6 upon 4 is equal to cross multiply होगा ये इंटो ये इंटो ये इंटो है 3 इंटो 2 6 minus 1 upon 2 तो आजाएगा x plus 6 upon 4 is equal to 5 upon 2 क्या आजाएगा x plus 6 upon 4 is equal to 5 upon 2 फिर cross करेंगे तो 2 into x plus 6 is equal to 5 into 4 इस तरह से यह method तो हम पहले भी कर चुके cross multiplication तो इसमें तो कुछ नया नही है यहाँ पे कुछ नया था cross multiplication जब हम subtraction या addition में करते तो denominator को भी multiply करना रहता है और उसको यहाँ लिखना रहता है denominator को multiply करके यहाँ लिखना है cross multiplication जब addition या subtraction में होता है तो हम इसको इससे multiply करते हैं तो 6 आता है 1 into 1 1 आता है और 2 into 1 2 आता है तो इस तरह से होता है और दीखे मैंने पूरे सम में अभी तक इसको चुआ नहीं है यानि एक्स प्लस 6 अपॉन 4 को end में डील किया है जो कि क्रॉस में गया है और यह फिर से मंटिप्ला होगा 2 into x जो कि हो जाएगा 2x माइन प्लस 12 इस इक्वल तो 20 ठीक है न इसके बाद बाद स्टेप क्या होगा इसके बाद स्टेप पर 12 तरफ चला जाएगा 2x इस इक्वल तो 20-12 और फिर आ जाएगा आपका 2x इस इक्वल तो 20-12 कितना हो जाता है 8 और फिर क्या जाएगा एक्स इस इक्वल तो इन दोनों की पिछले दो सम्में किया तो वैसे ही टाइप का समय है ठीक है आपको यह कॉंसेट क्लियर हो गया दिमाग में कि किस तरह से डिल करना है एक और कॉंसेट पर आ जाते हैं हम लो उट्रचानि क्रेट करते हैं वहैं X स्क्यर्रूअ सब्सक्राइब इसको कैसे यहाथ यहाद रहेगा बीच में तो उसको कात नहीं सकते तो इसको समझ लीजे आप यह concept को पिछले 2 बताने की कोशिश करना है तो है बाटने वाला philosophy यह एप आजाएगा और यह इस सब्सेर से आपको distribute करके चलना यह तो कभी गलत नहीं होगा एक सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो यहानि की तो इसमें बहुत बच्चे पहले क्या कर लेते हैं तो यह बिल्कुल कर लेते क्योंकि बॉर्ड मास के हिसाब से अगर बॉर्ड मास करते हैं हम उसके हिसाब से पहले हमको डेफिनेटली यहां पर तो मंटिप्लिकेशन ही करना पड़ेगा एडिशन और सब्रैक्शन के पहले मंटिप्लिकेशन होता है तो फिर यहां पर आपको करना है 2-5 तो 3 15 और फिर 2-15 आ जाएगा माइनस 13 माइनस क्यों आया है यहां पर बड़े नंबर का साइन तो वह भी बहुत जरूरी है समझना ठीक है 6 सम पर देखते क्या कर सकते हैं अब देखे एक और सम माइनस 2 अगर आपके पास है और साथ में आपके ब्रैकेट में माइनस 3 तो माइनस 2 को हम अंदर कैसे लेके हां तो जैसे यहां पर माइनस 2 को अंदर लेके जाएंगे एक से मंटिप्लाइ करेंगे तो माइनस 2 एक्स प्लस 6 आएगा इस तरह से ठीक है ना तो यह 6 सम था मैं क्याम करता हूं यह दो पेज में जो भी है आपको quickly एक बार दि स्नैप लिजिए पॉस करके और यह सम था नेक्स्ट पेज़ का अच्छी के और यह आखरी कि 456 कि ओके तरन सम पर आ जाते हैं लोग कि 7 सम में कैसे करेंगे अगर आपके पास अब सपोस्स टू बाइफाई अपॉन थ्री तो कैसे डिल करेंगे यह बड़ा वाला अपॉन यानि एक्चुली है क्या यह टू अपॉन फाई डिवाइड बाई थ्री इस तरह लिख लेंगे लोग इसको और फिर आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉंसेप लगाना है तू पाई फाई डिवाइड बाई थ्री अपॉन वन कर लो पहले जिसी मैंने बोला एक नंबर आपक दून होगा है एक स्ट्रेट मंटीपिल्म उक्रास नहीं होता है ऑल्थू यह क्रॉस ति दिखता है ह्लसा स्ट्रेट काते च्ट्रेटन सबसे परइज बाई डिवाइड फाई यादि घ्जळी ना दिया न पई अपॉन पान फाई इस से कुछ देखके रखे तो आप क्या कीजिए इस one को one upon one कर दीजिए तो फिर one upon one divide बाया तो multiply करने से five upon one हो जाएगा यानि five into one five one into one one तो यानि आपका five upon one answer five आ गया यह था eight-sum इसमें आपका ये concept clear हो गया nine sum हम लोग करने वाले मोग समझने वाले तो रूट में कैसे addition होता है और multiplication सपोज आपके पास है square root of 2 plus square root of 3 तो क्या हम इसको add करके square root of 5 लिख सकते हैं बिलकुल नहीं तो यह add ही नहीं होता है तो इसको आपको ऐसा ही लिखना पड़ेगा नहीं इसका final answer यही है इसका कुछ नहीं हो सकता square root of 2 plus square root of 3 add नहीं हो सकता ठीक multiplication root के अंदर जो number है वो multiply हो सकता है provided यह square root है और यह भी square root है अगर यह square root और यह cube root है यानि कि आपके पास कुछ ऐसा है ठीक है cube root of 3 तो क्या यह multiply हो सकता है नहीं यह multiply नहीं हो सकता है तो बहुत ध्यान रहे है यह concept है यह concept और यह concept तीन concept clear हुआ है okay let's move on to the 11th sum जहां पर आपको एक और concept clear होगा suppose आपके पास square root of 2 है और minus 5 square root of 2 है तो यहां पर दिखाए दे रहे हैं मैंने यहां पर बोला था आपको पिछले sum में कि square root of 2 और square root of 3 एड़ नहीं होता है लेकिन अगर मेरे पास square root of 2 है और उसी के साथ में कोई number के साथ में square root of 2 है तो मैं यहां पर 1 डाल दूंगा ठीक है और फिर क्या करूंगा square root of 2 common ले लोगा कि दोनों में और 1-5 bracket के अंदर आजाएगा तो यह आजाएगा minus 4 square root of 2 यह मैं कर सकता हूं ठीक है यह possible है ठीक है इस तरह से हम लोग कर सकते तो अगर मुझे यही 1 square root of 2 into minus 5 square root of 2 मिला तो इ multiply किए 1-5-5 आता है ठीक है इस तरह से deal करना है और इसको बतब root 2 into root 2 multiply कर दीजिए तो answer root 2 into root 2 आता है यह याद रखना ठीक है तो answer आजाएगा minus 10 देखिए एक याद रखिए root 2 into root 2 होता है इसा क्यों होता है क्योंकि root 2 into root 2 actually root 4 होता है और root 4 का answer 2 आता है वैसे root 3 into root 3 जो है वो आता है root 9 जिसका answer 3 आता है और या तो आप ऐसा याद रख सकते हो कि root को root से same number से multiply करें तो आपका root हट जाता है और वोही number वापस आ जाता है तो यहाँ पर इसी तरह से 2 आया और 2 को minus 5 से multiply करें तो minus 10 है आज मैंने आपको 12 simple sums कर रहा है जिसमें आपका लगबक छोटे मोटे basics तो clear होंगे इसके बाद following video में और भी sums आएंगे जिसमें आपका जो जो tricks रहेगा या जो भी issues आपको बीच में आता है को भी some up solve कर रहे हो उसमें कहीं नहीं आप अटक रहे हो तो वो further आपको issues नहीं आएंगे ठीक है इसी तरह पढ़ते रही है passionately thank you so much and have a good day